Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत रत्न के बारे में। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया जाएगा। कर्पूरी ठाकुर की पहचान स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक और राजनीतिज्ञ के रूप में रही है। वे बिहार के दूसरे उप मुख्यमंत्री और दो बार मुख्यमंत्री रहे थे। लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहा जाता था। फरवरी 1988 को उनका निधन हो गया था। केंद्र सरकार की तरफ से यह ऐलान ऐसे समय में किया गया है जब 24 जनवरी को ही जन नायक कर्पूरी ठाकुर की 100वीं जयंती है। अब हम बात करेंगे 1970 और 77 में मुख्यमंत्री बने थे कर्पूरी ठाकुर, उसके बारे में। कर्पूरी ठाकुर 1970 में पहली बार राज्य के मुख्यमंत्री बने। 22 दिसंबर 1970 को उन्होंने पहली बार राज्य की कमान संभाली थी। उनका पहला कार्यकाल महज एक दिन का रहा था। 1977 की जनता लहर में जब जनता पार्टी को भारी बहुमत मिला था, तब भी कर्पूरी ठाकुर दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने। अपना यह कार्यकाल भी वह पूरा नहीं कर सके। इसके बाद भी महज दो साल से भी कम समय के कार्यकाल में उन्होंने समाज के दबे पिछड़े लोगों के हितों के लिए काम किया था। बिहार में मैट्रिक तक पढ़ाई मुफ्त की थी, वहीं राज्य के सभी विभागों में हिंदी में काम करने को अनिवार्य बना दिया गया था। उन्होंने अपने कार्यकाल में गरीबों, पिछड़ों और अति पिछड़ों के हक में ऐसे तमाम कार्य किए जिससे बिहार की सियासत में आमूल चूल परिवर्तन आ गया। इसके बाद कर्पूरी ठाकुर की राजनीतिक ताकत में जबरदस्त इजाफा हुआ और वो बिहार की सियासत में समाजवाद का बड़ा चेहरा बनकर उभरे थे। अब हम बात करेंगे कर्पूरी ठाकुर के व्यक्तिगत जीवन के बारे में। कर्पूरी ठाकुर का जन्म भारत में ब्रिटिश शासन काल के दौरान समस्तीपुर के एक गांव पिंतोछिया, जिसे अब कर्पूरी गांव कहा जाता है, में नाई जाति में हुआ था। उनके पिता का नाम श्री गोकुल ठाकुर था तथा माताजी का नाम श्रीमती राम दुलारी देवी था। इनके पिता गांव के सीमांत किसान थे और अपने पारंपरिक पेशा बाल काटने का काम करते थे। उन्होंने 1940 में मैट्रिक की परीक्षा पटना विश्वविद्यालय से द्वितीय श्रेणी में पास की थी। 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन छिड़ गया था तो वे उसमें कूद पड़े थे। परिणाम स्वरूप 26 महीने तक भागलपुर के कैंप में जेल में जेल यातना भुगतने के उपरांत 1945 में उन्हें रिहा किया गया। 1948 में आचार्य नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण के समाजवादी दल में प्रादेशिक शिक्षा मंत्री बने। सन 1967 के आम चुनाव में कर्पूरी ठाकुर के नेतृत्व में संयुक्त समाजवादी दल, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी अर्थात संसोपा बड़ी ताकत बनकर उभरी। 1970 में उन्हें बिहार का मुख्यमंत्री बनाया गया। 1973 से 77 में वे लोकनायक जयप्रकाश के छात्र आंदोलन से जुड़े रहे।
1977 में वे समस्तीपुर संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सांसद बने। 24 जून 1977 को पुनः मुख्यमंत्री बने। फिर 1980 में मध्यावधि चुनाव हुआ तो कर्पूरी ठाकुर के नेतृत्व में लोकदल बिहार विधानसभा में मुख्य विपक्षी दल के रूप में उभरा और कर्पूरी ठाकुर इसके नेता बने। कर्पूरी ठाकुर सदैव दलित, शोषित और वंचित वर्ग के उत्थान के लिए प्रयत्नशील रहे और संघर्ष करते रहे। उनका सादा जीवन, सरल स्वभाव, स्पष्ट विचार और अदम्य इच्छा शक्ति बरबस ही लोगों को प्रभावित कर लेती थी और लोग उनके विराट व्यक्तित्व के प्रति आकर्षित हो जाते थे। बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में उसे प्रगति पथ पर लाने और विकास को गति देने में उनके अपूर्व योगदान को सदैव स्मरण किया जाएगा। वह जननायक कहलाते थे, सरल और सरस हृदय के राजनेता माने जाते थे। सामाजिक रूप से पिछड़ी किंतु सेवा भाव के महान लक्ष्य को चरितार्थ करती नाई जाति में जन्म लेने वाले इस महानायक ने राजनीति को भी जनसेवा की भावना के साथ जिया। उनकी सेवा भावना के कारण ही उन्हें जननायक कहा जाता था। वह सदा गरीबों के अधिकारों के लिए लड़ते थे। बिहार की राजनीति में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। कर्पूरी ठाकुर को बिहार की राजनीति में नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। 1988 में कर्पूरी ठाकुर का निधन हो गया था, लेकिन इतने साल बाद भी वो बिहार के पिछड़े और अति पिछड़े मतदाताओं के बीच काफी लोकप्रिय है। बिहार में पिछड़ों और अति पिछड़ों की आबादी करीब बावन प्रतिशत है। ऐसे में सभी राजनीतिक दल अपनी पकड़ बनाने के मकसद से कर्पूरी ठाकुर का नाम लेते रहते हैं। अब हम बात करेंगे भारत रत्न के बारे में। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। यह सम्मान राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है। इन सेवाओं में कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा, खेल शामिल हैं। इस सम्मान की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी। अन्य अलंकरणों के समान इस सम्मान को भी नाम के साथ पदवी के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। प्रारंभ में इस सम्मान को मरणोपरांत देने का प्रावधान नहीं था। यह प्रावधान 1955 में जोड़ा गया। तत्पश्चात 14 व्यक्तियों को यह सम्मान मरणोपरांत प्रदान किया गया है। एक वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है। उल्लेखनीय योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाले सम्मानों में भारत रत्न के पश्चात क्रमशः पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री आते हैं। सचिन तेंदुलकर एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिसको भारत सम्मान प्राप्त हुआ है और वह भारत रत्न प्राप्त करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी हैं। इसके पश्चात भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी प्राप्त हुआ है। यह उनको भारत को समर्पित अत्यंत प्रभावशाली राजनीतिक जीवन के लिए दिया गया है। पहला भारत रत्न उन्नीस में दिया गया था। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.